नमस्तेक मेरा नाम वरूम बालमीकी है मेरा उद्देश्य हिंदी भाषा में ऐसी जानकारियां उपलब्द कराना है जो विभिन विशयों के बारे में आपका ज्यान बढ़ाएंगी आज का विशय है महर्शी वालमीकी का जीवन परिचे कहते हैं कभी कभी जीवन में घटी एक घटना पूरे जीवन को बदल सकती है जो व्यक्ति स्वार्थ और बुराईयों से घिरा रहता है वो एक पल में जीवन की मुह माया त्याग कर सत्य की खोज में निकल सकता है कुछ ऐसी ही कहानी है रामायन के रचैता वालमीकी के जीवन की जो पहले एक लुटेरे थे जिनका काम जंगल के मार्ग से गुजर रहे मनुश्यों से एक लूट पाट करना था लेकिन उनके जीवन में एक ऐसी घटना घटी जिससे उनका हृदय परिवर्तन हो गया पौरानिक कथा के अनुसार एक बार उन्होंने वन से गुजर रहे साधूं को लुटने और मारने का प्रयास किया सभी साधू मौत को समीप देख भय भीत हो गए लेकिन उन्होंने से एक साधूं को किसी बात का भय नहीं था क्योंकि जीवन के प्रती उनका नजरिया थोड़ा अलग था साधूंने सबसे पहले रतना कर नामक इस लुटेरे से प्रशन किया कि तुम ये सब क्यूं और किस के लिए कर रहे हो अंक में साधूं के पूछने पर उन्होंने इस बात को स्वीकार किया कि वे ये सब अपनी पत्नी और बच्चों के लिए कर रहे हैं तब साधूंने उन्हें ग्यान देते हुए कहा कि जो भी पाप कर्म तुम कर रहे हो उसका दंट केवल तुम ही भूगतना पड़ेगा तुम जाकर अपने परिवार वालों से पूछ कर आओ कि क्या वे तुम्हारे इस पाप के भागीदार बनेंगे रतनाकर ने ऐसा ही किया उसने अपने घर जाकर ये बात अपनी पत्नी और बच्चों से पूछी इस बात पर उसकी पत्नी और बच्चों ने अपनी असहमती प्रदान की और कहा कि हम आपके इस पाप कर्म में भागीदार नहीं बनेंगे तब वालमीकी को अपने द्वारा किये गए पाप कर्म पर बहुत पच्चतावा हुआ और उन्होंने साधू मंदली को मुक्त कर दिया साधू मंदली से क्षमा मान कर जब वालमीकी लोटने लगे तब साधू ने उन्हें तमसा नदी के तडपर राम राम नाम जब कर अपने पाप कर्म से मुक्ती का मार्ग बताया वो सालों तक बिना अन्नजल ग्रहन किये तपस्या में लीम रहे इस कारण से उनके चारों और चीटियों ने पहाड बना लिया इसी तपस्या के फलस्वरूप ही वह वालमीकी के नाम से प्रसेध हुए क्योंकि संस्कृत में वालमीकी का अर्थ होता है चीटियों की पहाडी उन्होंने ज्ञान प्राप्ति के बाद रामायन की महान रचना की उन्हें आदिकवी के नाम से पुकारा गया और यही नाम आगे चलकर वालमीकी रामायन के नाम से अमर हो गया